हेलो दोस्तों क्या आपके पास भी रेविट की फैमली नहीं है और आप चाहते हो कि रेविट की फैमली डाउनलोड करें कि एक ऐसी पर्टिकुलर वे पे कि आपको वन टाइम में काफी सारी फैमली आपके कंप्यूटर में मिल पाएं तो यह वीडियो लाश तक देखें और इस वीडियो में आपको वो सल्यूशन बिल्कुल मिलने वाला है तो हमारे पास एक प्लग इन है जिसमें यह सब फैमली जो आप यहां पर देख पारे हो सारी फैमली आप वन टाइम में आपने सिस्टम में डाउनलोड कर सकते हो उसके लिए सिंपल आपको क्या गरना है आपको गूगल पर जाना है और यहां पर टाइप करना है ब्लोक्स आरवीटी.com जैसे आप इस साइट को ओपन करते हो तो आप देख पाएंगी कि इस टाइप का आपको एक इंटरफेस यहां पर देखने को मि यहां पर काफी सारी पैरामेट्रिक फैमिलीज है रेविट की जो आप वन टाइम में आप डाउनलोड कर सकते हो वह एक प्लग इन है जो वह डारेक्ली आपके अटैच हो जाएगा आपके रेविट के साथ जो आप फैमिली वहां से यूज कर सकते हो तो उसके लिए आपको को यहां पर डाउनलोड पे क्लिक करना है तो यहां पर आपके पस 2 फ्री वाली और ब्रीम प्री rua ूप्शन में सिम्प्ली आप क्या अंगर सकते हो 500 प्लस फैमिली को इमीडाइटली अवेल्बल है जो आप यहां पर यूज कर सकते हैं डेलिक आपका five families every week क्रील itt कर सकते ह वांस फिल्टर आप डाल सकते हो कि किस टाइप की आपको फैमिली चाहिए और फैमिली की जो आपकी कंटिनुसली अपडेटिड होती रहेंगी अगर आप प्रीमियर में लेते हो तो प्रीमियम में क्या है कि सिर्फ 219 रुपे आपको पर मन्त के पे करने अगर आप प्रोफेशनली काम करते हैं तो उसमें आपको 2000 प्लस फैमिली मिलेगी इमिडेटली 25 ब्रैंड्स न्यू फैमिली एवरी वीक आपके वहां पर अप्लोड होंगी और बाके सारी चीजे एस जीटी रहेंगी उसके बाद अगर आप इसको यहां पर करते तो मंतली सब्सक्रिप्शन ले सकते हो अगर आपको यह नहीं करना तो आप यहां पर डाउन को मिल है आपको 1st Name लास्टनेम इमेल आइडि आपसे पूछेंगा पास्वार तो इसको हम जल्दी से फिल कर देते हैं जैसे हम यहां पर करते हैं फिरस्त नमीज दीपर्क बर्मम इमेल आइडिये यहां पर जल्दीसे पर्वाइड़ कर देते हैं उसके बाद आपको चेक करना है, I would like to receive news, कर सकते हो नहीं कर सकते हैं, इसके कोई जूरत नहीं है, बट I agree कर सकते हो by policy जो हम नॉर्मली पढ़ते भी नहीं है, simply आप continue पर click करेंगे, तो आप देख पाएंगे 213 MB की family वो आपकी यहाँ पर download होनी start हो जाएगी, तो आपके 213 MB की family है, डिपेंड गरता आपकी network speed पर क्या speed है, तो उसी speed से अगर आप देख पा रहे हो यहाँ पर, तो speedily आपकी download हो जाएगी, अब जैसे आपकी family download होती है, आप इसे show in folder पर click करें, तो आप देखेंगे आपका downloads में वो family आजाएगी, आपको simply क्या करना, आपको double click करना है, जैसे आप double click करते हैं, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे, तो आपके पास एक option आता है, कि setup requires 95 MB, and please select Revit version you want to install, जो भी आपके पास version है, only यह available है Revit 19, 20, 21 and 22 के लिए, अगर आपके पास जो भी version आप उस पर चेक करें, मालनों मेरे पास 19 है and 22 है, मैं दोनों को यहाँ पर चेक कर लेता हूँ, थाकि मैं इसको install कर पाऊं for 19 and 22, यहाँ पर इस से lower version के लिए यह available नहीं है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें, यहाँ पर अगर प्लीज स्लेक्ट the language you want to install, English पर क्लिक करें, I agree पर क्लिक करें and install पर क्लिक करें, जैसे install पर क्लिक करेंगे आप उसको yes करें, और अब आपका यह installing होना यहाँ से start हो जाएगा, अब यह बोलेगा, blocks has been successfully installed, आप फिनिश पर क्लिक करें, अब आपको क्या करना है, जैसे अब आप यहाँ पर Revit को open करोगे, तो वो आप से वहाँ पर एक permission लेगा, जो आपको accept करना है, यह permission है, this sign ad is has been found, what do you want to do, आप इसे always load पे क्लिक करें, उसके बाद आपका Revit यहाँ पे start होगा, उसके बाद new project जब भी भी आप open करोगे, उसके बाद यहाँ पे आप देख पाएंगे add scene में, block को option होगा, यहाँ पे आपको blocks पे क्लिक करना है, तो वो आपसे पूछेगा email id and pin के लिए, तो आपको यहाँ पे अपनी email id प्रवाइड कर देनी है, बड़ जो आपका pin आएगा, आपको उसके लिए अपनी email id पे जाना है, तो वहाँ पे आपको pin generate करके देगा, उस pin को आपको copy करना है वहाँ से, अपनी email id से, और उसको यहाँ पे provide करना है, तब login करना है, अब जैसे ही आप login कर दोगे, तो आपके पास इस type का dialogue box हाएगा, blocks के नाम से, तो यहाँ पे सबसे पहले है families, आपको different types की families यहाँ पे मिल जाएगी, काफी सारी families है, इन में से आप कुछ भी choose कर सकते हो, तो हम यहाँ पे काम करते है, एक floor ले लेते हैं, यह floor ले फिनिश, 3D और यहाँ पे लेते हैं, अब यहाँ पे हम place करते हैं, किसी भी object को, किसी भी object को place करने के लिए, आपको simply करना क्या है, यहाँ पे click and hold करके, drag करके यहाँ पे आ जाओ, अपनी स्क्रीन पे और आप उसे वहाँ पे प्लेस कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से, क्लियर, कोई भी अबजेक्ट आपको चाहिए, तो आप क्लिक खोल्ड करें, ड्रैग करें, और आप यहाँ पे प्लेस करें, अब यह डिपैंड करता है आपकी इंटरनेट और आपकी इसका ध्यान रखें कि आपको कितनी नेट की स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए, ताकि आप अपने अबजेक्ट को स्पीडली यहाँ पे प्लेस कर पाएं, कुछ इस तरीके से, क्लिक, होल्ड ड्रैग करके आपको प्लेस कर देना है, और आपकी इतने सारे इसमें आप क्या कर सकते हो, आप इन अबजेक्ट को एडिट भी कर सकते हो, अगर आप इन अबजेक्ट पे क्लिक करते हैं, मालनो प्लेस किया, मालनो किसी भी अबजेक्ट पे आप क्लिक कर रहे हो, एडिट टाइप पे जा रहे हो, यहाँ पे इसके material चेंज कर सकते हो, elevation कि के parameters individually बने हुए हैं तो आपने according आप इसे change भी कर सकते हो, तो यहां पे काफी सारे आपको object मिलेंगे, अगर आप free version यूज़ कर रहे हो तो 500 प्लस object यहां पर मिलेंगे, अगर आप premium यूज़ कर रहे हो तो आपको 2000 प्लस object मिलेंगे, जिनको आप यूज़ कर सकते हो, उसके बा उसके बाद है यहां पर एक option है add in group, अगर आप group बनाते हो, मालनो add in group एक group मैंने बनाया हूँ, Lamp के नाम से, मालनो मैं इसको एक group बनाता हूँ, right click add in group, और यहां पर create a new group पे करता हूँ, और मैं यहां पर लिख देता हूँ, मालनो मैंने नाम रखा कोई भी my objects, कुछ भी आप यहां पर नाम लिख सकते हो, यहां पर group image डाल सकते हो, आप यहां पर click करें group image पे, कोई भी group image आप यहां पर डाल सकते हो, wardrobe आप यहां पर नाम रख सकते हो, यह click के select किया, and okay करोगे, तो यहां पर आप देखोगे, second, third number प ताकि आप जो object आपको directly चाहिए, आप उन पर click करके उन object को वहां से use कर पाओ, वो आपको यहां पर search करने के जुर्थ ना पड़े, वरना आप यहां पर search भी कर सकते हो, मालनो आप lamp लिखते हो, यहां पर, तो lamp से related जितनी चीज़े हैं, आपको वो सारी यहां पर मिल जाए तो वो आपको group में दिखाई देगा, उसके बाद है कि आप किसी भी object को right click करके उसको कर सकते हो, add to favorite, आपके यह favorite object बन जाएगा, यहां पर heart sign दिख रहा है आपको, अगर आप यहां पर जाते हो, आप favorite पे, आप click करेंगे तो वो favorite वाले object आपको favorite वाले में दिखाई देग इसके बाद है right click करके आप इसे update कर सकते हो, अगर इसके अंदर कोई changes आए हैं तो आप इस पर click करके update कर सकते हो, second number पर है यहां पर, जो आपका option है, वो है collections ही आपकी इन्होंने group करके दिए हुए अलगला collection, पैट से related, जो आपका bathroom decor है, उससे related, office से related, industrial style से related, जो भी आपको चाहिए, इन्होंने already group किया हुआ है, आप इस पर click करें और उनके सारी objects आपको मिल जाएंगे, but, जिसके सामने यह sign आएगा, यह वाला sign, तो इसका मतलब वो premium है, अगर आपने premium purchase किया हुआ है, तो ही आप इसे use कर सकते हो, वरना इसे use नहीं कर पाऊँगे, उसके बाद है यहां पर history, कि आपने जो last use किये हैं, वो यहां पर show हो जाएंगे, उसके बाद है कोई notification अगर आपका payment से related or new message आपका blocks की side से आया है, तो आप यहां पर देख सकते हैं, उसके बाद है new release अगर आपके objects होंगे, तो यहां पर show हो जाएंगे, यहां पर है send image to projects, यह क्या करता ह है, कि आप अपनी images को blocks को send कर सकते हैं, blocks की email ID को, ताकि blocks को अगर अच्छा लगा, तो वो अपनी social media पर उसे post करेंगे, यहां से आप कोई भी question या फिर contact कर सकते हैं, अपने block से, यहां पर click करके, आप profile पर click करेंगे, तो आप premium पर click करेंगे, तो आप premium purchase कर सकते हैं, यहां से आप multiple objects, यहां से free में use कर सकते हो, और जादा नहीं, अगर आप professionally work कर रहे हो, तो only आपका यहां पर 2, 1, 9 monthly का subscription है, जिसमें आपको काफी सारे blocks मिल जाएंगे, अगर आप professionally work कर रहे हो, अगर आप only आप practice के लिए कर रहे हो, तो आप normally free वालव भी use कर सकते हो, ताकि आपको का जैसे आप blocks को download कर सकते हो, काफी सारे students की query थी कि सारे blocks के लिए हमारे पास blocks नहीं है, तो उनके लिए मैंने वीडियो बनाई है, और आगे चलके भी और वीडियो बनेंगे, जिसमें मेरे पास जितने भी blocks हैं, उनको भी आप use कर सकते हो, जैसे मेरे पास यहां पर place a component, मैं इसके लिए भी आगे लिंक देने वाला हूं, मेरे पास काफी सारे objects हैं, अगर मैं आपको यहां पर दिखाओं, इतने सारे मेरे पास objects रखे हुए हैं, मैं इसको भी try करूँगा कि आप तक वहां तक कहुंचाओं, ताकि आप इसको download कर पाएं, तो आशा करता हूं, वीडि देने मत्रों